दोस्तों ये कहानी एक ऐसे बीच की है जहां पर टाइम बहुत तेजी से बीचता है और चार साल के बच्चे आठ साल के हो जाते हैं और पल भर में ही ये दोनों भटा भट भटा भट करके माबाप भी बन जाते हैं तो चलिए देखते हैं कि ऐसा बीच कहा पर है मूवी के शरवात में हम एक फैमली के चार मेंबर्स को देखती है ये लोग दूसरे देश में वेकेशन के लिए आये होते है वेकेशन के टिरिप की टिकेट उन्हें किसी तरह से फ्री में मिली होती है होटल में पहुछने पर जो इस रिजॉर्ट का मैनेजर होता है वो इस फैमिली का वी आईपी के तरह वेलकम करता है इस फैमिली के सबी लोग यहाँ पर आके काफी खुश होते है लेकिन फ्रिसका जो गाई की वाइफ है वो एक कैंसर की मरीज है उसके पेट में ट्यूमर होता है और यह सारी बाते उसने अपने बच्चे को नहीं बताई होती है इस परिवार के अलावा यहाँ पर और दो परिवार होते है जिनका भी वहाँ पर होटल का मेलेजर वी आईपी के तरह ख्याल रखता है तीसरी जो फैमिली होती है उसमें जेरिन के वाइफ जिसका नाव पैट्रीसिया होता है वो एक मेरगी के दोरे की मरीज होती है और उसे अकसर मेरगी के दोरे आते थे ट्रेंड की दोस्ती हहाँ पर मेनेजर के भतीजे हैटलिक से होती है जिसके साथ में खेलने के बाद टेंट को एक कोडिंग वाला पेपर देता है एडलिक का यहाँ पर कोई भी फ्रेंड नहीं होता है इसलिए ट्रेंड के साथ दोस्ती होने से वो काफे खुश होता है अगले दिन वो मैनेजर इन सभी फैमिली वालों को बीच पर जाने का प्लाइन मनाता है और वो इनने बताता है कि इस बीच पर कुछ ही लोग जाते हैं जो हमारे लिए खास होते हैं या फिर वो वी आईपीज होते हैं ये सुनकर वो सब भी काफी ज़दा एकसाइटेड हो जाते हैं और अगले ही दिन बीच पर जाने के लिए निकल जाते हैं इनके साथ ही एक और फैमिली होती है और ये सभी जन्धी वहाँ पर पहुँच जाते हैं बस का ड्राइवर मंजे से पहले ही बस को रोक कर उन्हें बीच का रास्ता बता कर वहाँ से चला जाता है अब ये सभी थोड़ा बहुत चल कर आकिरकार बीच पर पहुच जाते हैं ये बीच काफी मस्त और शांदार होता है और सभी बच्चे यहाँ पर खेलना और मौर्ज मस्ती करना शुरू कर देते हैं दूसरे फैमिली में जॉन और उसकी वाइफ प्रिस्टिल डर जाता है और चिला कर अपनी मौम के पास जाता है सभी लोग उस लड़की को पानी से बहार निकालते हैं तब ही वहाँ पर एक और आदमी आता है जिसका नाम सुडान था ये यहाँ पर पहले से ही था जब ये इस लड़की को देखता है तो ये कहता है कि ये मेरी गर्लफरेंट है जो की पानी में स्विमिंग करने गई थी और मैं कब से इसी का वेट कर रहा था सुडान की नाम से खून भी निकल रहा होता है जिससे सब को शक होता है कि शायद इसने अपनी गर्लफरेंट को मार डाला हो और उसने अपने मचाफ के लिए इस पर हमला किया हो बगर सुड़न यहाँ पर बार बार इन सभी को यकीन दिलाता है कि उसने अपनी गर्ल्टरिंग को नहीं मारा है दूसरी साइड जॉन के मौम के सीने में बर्दोना शुरू हो जाता है और थोड़ी ही देर में उनकी पहुत हो जाती है इन सब के बाद वहाँ पर एक और फैमिली आती है जो कि पैटरिस्या और जेरीन होते हैं लेकिन यहाँ पर मामला ठीक ना होने के कारण जो फैमिली यहाँ पर पहले सी थी वो यहाँ से जाने के तयारी करने लगते है यहाँ तक कि उनके फाउन में नेटवर्ग भी नहीं आ रहा था तो अब ही क्या करते हैं जेरीन जिस रास्ते से बीच पर आया होता है वो उसी रास्ते से जाने की कोशिश करता है तो उसका माइड अचानक से चक्रा जाता है और विभोश होकर वो वापस से बीच पर पहुँच जाता है थोड़ी समय बात जब पैट्रीसिया और जैरीन मैडॉक से बात कर रहे होते हैं तो वो देखते हैं कि मैडॉक और टैन की उमर अचानक से बढ़ चुकी है वो दोनों 13 और 6 साल के थे अब बढ़ कर 17 और 10 साल के हो चुके होते हैं उनके मामने इनको देकर काफी हैरान हो जाते हैं उन्हें बिल्कुल भी समझ नहीं आता है कि आखिरकार हुआ क्या है जो लोग भी उस बीच से बाहर निकलने की कोशिश करते हैं वो दुबारा से बेवोश होकर फिरसे बीच पर आ जाते थे यहां पर बच्चों की उमर तो काफी तेज़ी से बढ़ रही थी लेरा जो कि पहले 4 साल की थी वो अब बढ़ कर 8 साल की हो गई है कुछ तेर बात सभी लोगों को पता चलता है कि यहां पर टाइम काफी तेज़ी से बीत रहा है जिस बच्चे से सभी लोगों की उमर बढ़ती जा रही है जो लोग पहले से ही बढ़े है उनमें तो जादा बदलाव नहीं नज़र आ रहा था मगर जो बच्चे चोटे थे उनका शहरे काफी तेज़ी से बदलता जा रहा था और यहां पर जितने भी लोग है उनकी फैमिली में से कोई ना कोई एक बीमारी से पीडित होता है पेट्रीजिया को मिर्गी के दौरे होते है प्रिस्का के पेट में ट्यूमर होता है सुदान को भी एक रेर बेमारी होती है जिसे उसके नाक से खूनाता रहता है और जौन को दिमागी प्राब्लम होता है जौन के मन में अचानक से कुछ ऐसा आता है जिससे वो सुदान के मूपर चाकू से कट मार देता है लेकिन कुछ सेकेंड में ही वो पहले जैसा बिलकुल ठीक हो जाता है क्योंकि समय के काफ़े तीस चलने के वज़े से घाउ तुरंथी ठीक हो जाता है बहीं प्रिस्का का क्यूबर भी टाइम के साथ बढ़ते जा रहा था जिससे उसके पेट में दर्द होना शुरू हो जाता है और देखते ही देखते ही वो बिभोश हो जाती है प्रिस्का को बचाने के लिए उसके पेट से ट्यूमर निकालना ज़रूरी था इसलिए गाय बिना देरी किये प्रिस्का के पेट से ट्यूमर निकालने का फैसला करता है जॉन अपनी चाकू की मदद से प्रिस्का के पेट पर कट मारता है लेकिन वो एक सेकंड से पहले ही ठीक हो जाता है इसलिए वो सभी एक आइडिया लगाते हैं कि एक तरफ हम लोगों की कट मारने के बाद हमें उसे खोल कर रखना होगा अब कट मारने के बाद वो एक हर्बुजे जितना ट्यूमर उसके पेट से निकालते हैं और जरा से देर में ही प्रिस्का ठीक हो जाती है सुडान की गल्फरिंड के मनने के बाद उसे कपड़े से अब उसकी केवल हड्डियाई बची हुई थी उसकी पूरी पॉड़ी डिकंपोस हो चुकी थी ये देखकर सब लोगों के होशोड़ जाते हैं दूसरे तरफे टेंट में ट्रेंट और क्यारा एक साथ लेटे होते हैं अब वो और भी बड़े हो चुके होते हैं उनकी शरीक गया यही सब सोचने के दौरान क्यारा का बच्चा भी होने वाला होता है बगर क्यारा का बच्चा मरा हुआ पैदा होता है ट्रेंटे इस पज़े से काफी दुखी हो जाता है टाइम के साथ साथ जान की दिमागी हालत और भी खराब होते जा रही थी जब सुटान एक जग कि यहां से निकलने की कोशिश करती है पर उचाय पर जाने के बाद उसका पर इंकाम करना बंद कर देता है जिससे वो नीचे गिर जाती है और वो भी बर जाती है क्यारा के बने के बाद टेंट पागल सा हो जाता है वहीं पैटरी से वो दौरे आने की बिमारी होती है लेकिन क पूरी तरह से पागल हो चुका था वो किसी के ऊपर भी हमला करने लग जाता है और वहीं अपने बचाव के लिए प्रिसका जॉन पर एक चाको से हमला कर देती है जिससे वो भी बढ़ जाता है सभी लोगों के मर जाने के बाद बस अब एक ही फैमिली जंदा बच पाती है ले के बाद वो दोनों भी अब बुढ़े होकर मर जाएंगे अब उन दोनों को बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करें इसलिए लास्ट बार ट्रेंट मैडॉक से रेत का महल बनाने को कहता है महल बनाते समय अचानक ट्रेंड को कुछ याद आता है कि मूवी की मैं उसने ट्रेंड को एक कोणिंग वाला पेपर दिया था और अब ट्रेंड उसे सॉल कर लेता है तो उसे हां से निकलने का आईडिया पता चल जाता है वो दोनों समुद्र में जाते हैं और तहर कर वहां से किसी जगा पर जाकर बाहर निकलने का ट्राइ करते हैं लेकिन तब ही मैडॉक्स का कपड़ा किसी पौदे में अटक जाता है और ये सारी चीजें एक आदमी दुर्पीन की मदद से देख रहा होता है जो कि बस का ड्राइवर होता है वो फोन पर कहता है कि आखरी में यहां पर दो लोग बचे थे और अब ये भी मर चुके है उसके बाद बस का ड्राइवर वहां से निकल कर एक लैब में जाता है और ये जो लैब होती है उसे जानकर आप लोग बिलकुल ही चौक जाओगे ये जितने भी साइंटिस और डॉक्टर यहां पर मौजूद है ये सबी लोग यहां पर बिमारियों की इलाज का दवाई मनाते है लेकिन किसी भी दवाई की टेस्ट की असर को जानने के लिए उसे सालों लग जाते हैं जिससे की ये पता चल सके की कौन सी दवाई ठीक है और कौन सी दवाई काम नहीं कर रही है ये सबी लोग दुनिया से बिमार लोगों को ढून कर उन लोगों को तूर के बहान यहाँ बुला कर अपनी मेडिसिन की test इस बीच के मदद से करते हैं इस बीच पर उमर काफ़ी तीजी से बढ़ती है वो सभी लोग यहाँ पर अपनी मेडिसिन का उन पर try करते हैं रिजॉर्ट का मैनेजर अगले दिन फिर से एक नए टूरिस्ट का वेलकम करने जाता है तब ही वहाँ पर मैंडॉक्स और ट्रेंट आ जाते हैं जिनको वो लोग मरा हुआ समझ रहे थे वो असल में मरें नहीं होते हैं वो दोनों लोगों समुदर से बचकर वहाँ निकल जाते हैं और सभी लोगों के सामने आकर मैनेजर की पोल खोल देते हैं ट्रेंट और मैंडॉक्स वहाँ पर सभी लोगों को बता देते हैं यहाँ पर क्या होता है सिर्फ एक ही दिन में 6 साल का बच्चा एक जवान आदमी में कैसे बन गया अब आखिर खान ये दोनों भाई बैन बन जाते हैं और यहीं पर इस मूवी का एंड हो जाता है ऐसे योर स्टोरी सुनने के लिए हमारे पीच को लाइक करें पर निवाद